दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आइए चर्चा करते हैं BPSC TRE 3.0 में जो backlog सीटें हैं वो कितनी हैं और किस कैटेगरी में कितनी सीटें जुड़ेंगी। सबसे पहले देख लेते हैं backlog की सीटें जो अभी तक रोस्टर क्लियर हुआ है उसमें सैंतीस हज़ार सीटें निकल करके आ रही हैं। अब इसमें देखते हैं कि किस कैटेगरी में कितनी सीटें जुड़ेंगी। सबसे पहले बात करते हैं पीआरटी की। पीआरटी में ग्यारह हज़ार सीटें जुड़ने वाली हैं, ग्यारह हज़ार सीटें। उसके बाद सिक्स टू एट की बात करते हैं। सिक्स टू एट में ऐसा माना जा रहा है कि तेरह हज़ार सीटें ऐड होंगी। और फिर बात करते हैं नाइन्थ टेंथ की। नाइन्थ टेंथ की बात करते हैं तो नाइन्थ टेंथ में आठ हज़ार सीटें, आठ हज़ार सीटें जुड़ने वाली हैं। और फिर इलेवन ट्वेल्थ की बात करते हैं। इलेवन ट्वेल्थ में पाँच हज़ार सीटें जुड़ेंगी, ऐसा आयोग का मानना है। तो टोटल सीटें मिला करके हो जा रही हैं सैंतीस हज़ार। अब इन सीटों के जुड़ने से कहीं ना कहीं देखा जाए तो कट ऑफ पे काफ़ी असर पड़ेगा, कट ऑफ नीचे जाएगा। अभी तक जो फाइनल आंसर की आई है, फाइनल आंसर की अभी तक केवल पीआरटी की आई है और 20 तारीख को निर्धारित है सिक्स टू एट की आंसर की। उसके बाद धीरे धीरे 23 तक सारी आंसर की आने की उम्मीद है। उसके बाद आयोग जो है लगातार काम कर रहा है रिजल्ट को लेकर के, क्योंकि मेन मुद्दा फंस रहा था backlog सीटों और रोस्टर क्लियरेंस को लेकर के। रोस्टर क्लियर होकर के अब शिक्षा विभाग को मिल चुका है, तो अब रिजल्ट तैयार करने में देरी नहीं होगी। ऐसा माना जा रहा है कि इस महीने के अंत तक सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और पहले हेड मास्टर और हेड टीचर का, उसके बाद वन टू फाइव, फिर सिक्स टू एट और फिर नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ का रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट की इंतजारी कर रहे अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है कि इस महीने के अंत तक या अक्टूबर के फर्स्ट वीक तक सबके रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे। धन्यवाद।